ये है stock versus nifty का chart जानुआरी 2020 से current date तक देखते हैं गिरावट और recovery कैसी रही 1st January से मार्ज तक nifty 38% डाउन था और ये stock लगबग उतना ही नीचे गया ठीक है जानुआरी 2020 से current date तक 10% का reduction इस stock price में देखने को मिलता है ये stock तो depreciate हो गया देखिए कहां index का move और कहां stock का move इस stock का long term performance कैसा था आईए देखते हैं 1-1 2014 को share price थी और index था 6 साल बाद share price थी और index था lockdown में जब lowest point पर market थी तब 23 मार्ज 2020 को share price थी और index था और current price है और index है अगर हमें nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में चार बाते होनी चाहिए 1-1 लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए 2-2 जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए 3-3 जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए nifty के मुकाबले 4-हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा share nifty से better है या नहीं यानि कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस share में invest किये 6 साल बाद 1 जानिवरी 2020 को इस share में invest किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए निफ्टी 50 shares में invest किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन निफ्टी 50 में invest किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च 2020 में इस investment की value हो गई और current nifty 50 investment की value है निफ्टी में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point nifty ने जीत लिया है second point share ने जीता third point nifty ने जीता overall nifty जीता यही figures चार्ट में देखते हैं एक minute के लिए हमें यह भी सोचना चाहिए कि यह share और nifty का index जैसे पिछले साथ सालों में चले हैं वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती fd के 8% के मुकाबले nifty ने कितने percentage का return दिया यह share ने कितने percentage का return दिया यह comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर nifty मजबूत रहा यह comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा यहाँ तक की